और अब खबर प्रताबगर से यहाँ पर पैंथर घर में सोती हुई बच्ची को उठा कर ले गया था ये खबर की हमने बात की और किस तरह से यह हमला इस पैंथर ने किया इस बच्ची की जान चली गई वो हमने आपको बताया अब आगे बढ़ते अगली खबर का रूप कर ल आए गया है हिसार से गुजरने वाली ट्रेनों को भी रद्ध कर दिया गया है तो आपको बता दे स्वैंभू बाबा रामपाल पर आज फैसला आएगा और सत्नोक आश्रम में हत्या के दो मामलों में यह फैसला कोट सुनाएगी आपको बता दे हिसार मिधार 145 लागू कर गई है और कड़े सुरक्षा के बंदूबस्त किये गए है और कोट से 3 किलोमेटर का सुरक्षा घेरा भी बनाया गया है पुलिस प्रिशासन पूरी तरह से एलर्ट मोड पर है अतिरक्त जापता भी तैनात किया गया है और हिसार से गुजरने वाली तमाम ट्रेनों को भी फ गया था रामपाल और आर्ये समाज के समर्थकों के बीच सत्लोक आश्रम के बाहर हिंसक जड़प हुई थी जड़प में एक व्यक्ति की मौत हो गई थी और आपको बता दे मखिला की हत्या के आरोप में रामपाल 22 महिने तक जेल में बंद रहा था सरकार ने करौंधा अश दे दिया था ट्रस को आश्रम दिये जाने से ग्रामी नाराज हो गए थे 12 माई 2013 को जड़प में 30 लोगों की जाने चली गई थी जबकि सेक्ड़ों लोगाल हुए थे करौन था आश्रम खाली करवाए गया था और रामपाल बरवाला आश्रम इस दौरान आया हत्या मामले म रामपाल को 2008 में जमानत मिलने के बाद रामपाल कोट में कभी पेश ही नहीं हुआ रामपाल को 43 बार हाजर होने को कहा लेकिन उसके बाद भी वह नहीं नहीं पहुँचा 2014 में कोट ने रामपाल को गिरफतार करने का आदेश दिया रामपाल और उसके समर्थकों ने कोट के आदेश पर जम कर हंगामा किया रामपाल के 15,000 समर्थकों ने पुलिस पर हमला कर दिया था जंगामे में 6 लोगों की मौत हो गई थीं और 200 लोग जखमी हो गए थीं रामपाल पर उच्छे मामले चल रहे हैं दो मामलों में रामपाल बरी हो चुका है हत्या बंधक बनाने, देश दोह और अवेट तरीके सामगरी जमा करने का भी रामपाल पर आरोप लगा है और चलिए जी मीडिया समधाता हिसार से सुमित हमारे साथ जुड़ चुके हैं उनका रुख कर लेते हैं सुमित स्वेंभू भाबा रामपाल पर आज कोट फैसला सुनाने वाले हैं सुरक्षा के लिहाद से बड़ी जिम्मेदारी है पुलिस प्रिशासन पर और कोट की अगर कारवाई की बात की जए तो क्या कुछ कोट के कारेवाई रहेगी और सुरक्षा के क्या कुछ प्रबंद है आई देखे हिसार में 244 जो है वो लगा दि गई है रामपाल को लेकर जो फैसला आने वाला है कोट का उसको लेकर 0144 लगाई गई है इसके अलाबा करीब दो हजार P felonypole की टैनाती की गई है और 5 कमपनिया जो है वो पैरा मिलिटरी फोर्स की लगाई गई है इसके अलाबा 12 जो है एसपी को डिप्यूट किया गया है इसके अलाबा कई डिवूटी मजिस्टेट को भी सुरक्षा की चौकसी के लिए जो है वो उन्हें तैनात किया गया है आपको मैं तस्वीर के जगे दिखाना चाहूंगा ये जो मैं इसमय बॉर्डर पी मौजूद तो वापस उन्हें लोटा दिया जा रहा है यानि कि जो है रामपाल के जो फॉलोर्स है उन्हें शहर में यानि हिसार शहर में दाखिल नहीं होने दिया जा रहा है आप देख सकते हैं लगतार चेकिंग पुलिस की ओर से की जा रही है क्योंकि सीमा जो है जो भी सीमा हिसार जीले से लगता है उस सिमा को सील कर दिया गया है और सभी गारियों की जो है सगन एक तरह से जांच यहां की जा रही है उसके बाद ही जाने दिया जा रहा है तो जाहर तोर पर पुलिस जो है वो चौकसी बढ़ते हुए है क्योंकि जिस तरह से जो फॉलोर्स जो जूटने जो है हालात ना बिगरे इसके लिए पुलिस की चौकसी जो है लगतार पुलिस बनाए हुए है और सारे दस जो फैसली की जनकारी है सारे दस बजे जज कोट में बैटिंगे उसके बार 2014 की तस्वीरे जब आदेश दिया गया था रामपाल को गिरफतार करने का कोट की ओर से वो तस्वीर एक बार फिर से सामने ना आए इसी के मद्दे नज़र सुरक्षा के पुखता बंदोबस्त किये गए शुक्रिया फिलाल तमाम जानकारे के लिए आपका